Hi everyone, welcome to EducationPoint. So हम यहाँ पे जो है क्लास 11 की जो NCERT है हिस्ट्री की उसे कवर कर रहे हैं एंड उसका जो है 11 चैप्टर हमने यहाँ पे स्टार्ट किया था जिसमें we were discussing about the China, about the Japan, right. तो इनके बारे में हमने यहाँ पे डिटेल वे में कवर किया है एंड किस तरह से जो है यहाँ पे कई सारी मूवमेंट्स हमें देखने को मिलती हैं, किस तरह से ये दोनों कंट्रीज अपने आप को जो है कोलोनाइजेशन से बचाती हैं, राइट। जापान जो है वो तो टोटली यहाँ पे अपने आप को कोलोनाइजेशन से बचा लेता है। हाउएवर चाइना के कुछ पार्ट्स जो है, कुछ टेरिटरीज जो है वो कोलोनाइज कर ली जाती हैं बाय द ब्रिटिशर्स, बट फिर भी जो है वो अपने पूरी कंट्री को कोलोनाइज नहीं होने देता है। तो वो चीज़ें हमने यहाँ पे कवर की थी, कुछ उनके क्या एफर्ट्स यहाँ पे रहते हैं कि किस तरह से जो है वो अपने आप को एक तरह से वर्ल्ड पावर का जो है एक हिस्सा बना लेते हैं दोनों ही countries, right. And after that in our previous video we were we had started discussing about the Korea. तो Korea की हिस्ट्री के बारे में पढ़ना स्टार्ट किया था हमने यहाँ पे। तो Korea जो कि ये छोटा सा एक पेनिनसुला ही है, राइट। पेनिनसुला क्या होता है, जो कि थ्री, जो तीन जगह से जो है वाटर से घिरा होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे पीछे मैप में ये वाला जो है ये पूरा Korea है कंबाइंडली। तो इन दिस वन एक ये पार्ट हो गया एंड सेकंड नीचे से एंड इधर तीसरी जगह होगी। यहाँ पे जो तीन जगह से यहाँ पे पानी से घिरा होता है ना जो लैंड, उसे हम पेनिनसुला बोलते हैं, राइट। तो नो, जो Korea है टोटली अगर हम बात करें combinedly North Korea and South South Korea की, तो उसे जो है पेनिनसुला बोला जाता है। तो ये जो Korea पेनिनसुला है जो कि पहले एक सिंगल कंट्री हुआ करता था, तो बाद में जापान ने क्या किया था, जापान जो है खुद तो कॉलोनाइज नहीं होता है बट एक जो है ये कॉलोनियल पावर बन जाता है, दूसरी कंट्रीज को जो है ये कॉलोनाइज करना स्टार्ट कर देता है। तो उसी में यहाँ पे Korea भी थी जिसके ऊपर जापान ने यहाँ पे अपना हक जपाया, एक तरह से जताया हुआ था। वहाँ पे जो है ये हमले करते हैं, राइट, एंड उन्हें जो है ये दबा लेते हैं, सप्रेस कर लेते हैं। पर जब जापान वर्ल्ड वॉर टू में हार जाता है तो उसके बाद में जो है Korea जो है वो इंडिपेंडेंट हो जाता है। कुछ यहाँ पे कोरियन लोगों के एफर्ट्स थे जो कि डिमांड कर रहे थे हमें इंडिपेंडेंस चाहिए, तो उनकी वजह से भी जो Korea है वो आज़ाद हो जाता है। बट सेम फेट यहाँ पे Korea के साथ होता है जो फेट यहाँ पे इंडिया के साथ हुआ था। जब आज़ादी मिली थी तो आज़ादी के साथ जो है इसके दो टुकड़े हुए थे इंडिया के, इंडिया पाकिस्तान बन गया था, राइट। एंड उसके बाद में सेम चीज़ यहाँ पे होती है, Korea जो है वो दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है। एक यहाँ पे आप जो देख रहे हो नॉर्थ Korea, दूसरा येलो कलर में जो है वो साउथ Korea है, राइट। तो साउथ Korea को जो है यूएसए जो है वो सपोर्ट करता है एंड नॉर्थ Korea को जो है वो चाइना यहाँ पे सपोर्ट करता है, राइट। तो ये चीज़ें हमने यहाँ पे कवर की थी एंड थोड़ा सा और आगे पढ़ेंगे इसके बारे में, Korea के बारे में। तो यहाँ पे जो है काफ़ी ज़्यादा Industrialisation जो है वो हमें देखने को मिलती है, वो भी अंडर द स्ट्रॉन्ग लीडरशिप। तो किस तरह से Industrialisation होती है, तो जो चुग ली है, राइट, जो इनके फर्स्ट प्रेसिडेंट थे, उन्हीं के अंडर पहले देखेंगे कि किस तरह से Industrialisation हुई थी। अक्टूबर 1963 में जो है एक यहाँ पे इलेक्शन हुए थे एंड मिलिट्री काउप थे यहाँ पे लीडर पार्क चुगवी, उन्हें जो है एज ए प्रेसिडेंट जो है इलेक्ट किया गया था। तो ये पार्क का जो एडमिनिस्ट्रेशन है, चुगही का जो एडमिनिस्ट्रेशन है, उन्होंने state led export oriented policy, mean export ज़्यादा जो है वो यहाँ, यहाँ से किया जाएगा to achieve the economic growth, economic growth को अचीव करने के लिए इसके ऊपर फोकस करते हैं। 5 ईयर इकोनॉमिक प्लान्स जो होते हैं गवर्नमेंट के वो लाए जाते हैं, लार्ज कॉर्पोरेट फर्म्स को जो है सपोर्ट किया जाता है एंड इसमें जो है किस चीज़ के ऊपर फोकस किया जाता है कि एम्प्लॉयमेंट को एक्सपेंड किया जाए एंड Korea की जो कॉम्पिटिटिवनेस है ना पूरे वर्ल्ड में उसे बढ़ाया जाए, तो इस चीज़ के ऊपर फोकस किया जाता है। तो फिर इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो भी यहाँ पे एक तरह से हाई होना स्टार्ट हो जाता है Korea का अर्ली 1960s में। एंड फिर उसके बाद में जो है जब ये एक्सपोर्ट्स के ऊपर फोकस कर रहे थे, so under the export oriented policy the government supported the labour intensive light industrial products. तो ये जो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड पॉलिसी थी ना, इसमें एक और चीज़ इन्होंने एक तरह से सपोर्ट की थी, वो ये था कि लेबर इंटेंसिव जो मार्केट है ना, जिसमें एक तरह से जैसे कि लाइट इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स जो होते हैं उसके ऊपर फोकस किया जाएगा, उसके एक्सपोर्ट के ऊपर फोकस किया जाएगा। जैसे कि टेक्सटाइल मार्केट होगी, गारमेंट, गारमेंट की जो है मार्केट होगी यहाँ पे, जिससे Korea को ज़्यादा एडवांटेज होगा, इसके एक्सपोर्ट के ऊपर ज़्यादा फोकस किया जाएगा। बट बाद में 1960s एंड 1970s के बीच में जो फोकस है ना यहाँ पे अब थोड़ा सा वो चेंज हो जाता है to the heavy and chemical industries की तरफ। तो steel, non ferrous, metal machinery, ship building, electronics, chemical production, right, ये कुछ यहाँ पे इंडस्ट्री के पार्ट थे जिन्हें सेलेक्ट किया गया था for the race of economic growth, right. So 1970 में द न्यू विलेज मूवमेंट जो है वो यहाँ पे इनके द्वारा स्टार्ट की जाती है, इन, एक तरह से इंट्रोड्यूस की जाती है रूरल पॉपुलेशन को इनकरेज करने के लिए, सो डैट कि वो भी अब जो है एग्रीकल्चर सेक्टर को मॉडर्नाइज करे। तो ये कैंपेन था यहाँ पे इनके गवर्नमेंट के द्वारा स्टार्ट किया गया था पॉपुलेशन को एक तरह से मोबिलाइज करने के लिए, इनकरेज करने के लिए, उनकी स्पिरिट को रिफॉर्म करने के लिए कि जो है वो पैसिव ना रहें, राइट, एंड एक तरह से अपने आप को एक्टिव रखें एंड होपफुल रखें एंड आपको जो है एग्रीकल्चर सेक्टर को मॉडर्नाइज करना होगा। सो रूरल जो पॉपुलेशन थी, रूरल, रूरल पीपल जो थे उन्हें एम्पावर किया गया था to help themselves and so that कि जो अपने विलेजेस को भी वो डेवलप कर सके, अपनी लिविंग कंडीशंस को जो है वो इम्प्रूव कर सके अपनी कम्युनिटीज़ में। एंड फिर ये वाली जो मूवमेंट थी यहाँ पे जो कि एग्रीकल्चर सेक्टर में रूरल पॉपुलेशन की तरफ ही कन्फाइंड थी, अब इसे एक्सपेंड कर दिया जाता है जो कि इंडस्ट्रियल पावर प्लांट्स होते हैं ना यहाँ पे, उसके आसपास के जो एरियाज होते हैं जैसे कि अर्बन एरियाज हो गए, तो वहाँ पे भी इस मूवमेंट को एक्सपेंड किया जाता है, उन्हें सपोर्ट की जाती है।
So today Korea is sharing the knowledge and experiences. तो ये वाली जो मूवमेंट थी यहाँ, यहाँ पे कि लोगों को किस तरह से उन्होंने एक तरह से मोटिवेट किया था, इंकरेज किया था, यही वाली जो नॉलेज है ना अब Korea दूसरी कंट्रीज को शेयर कर रहा है। दूसरी कंट्रीज जो है जैसे कि डेवलपिंग कंट्रीज होती हैं ना, जो डेवलप हो रही हैं, जैसे इंडिया है, India is a developing country, right, it is not developed yet, it is a developing country. तो जो है कुछ और भी यहाँ पे डेवलपिंग कंट्रीज है जो यहाँ पे इनसे इनके एक्सपीरियंसेस को जो है ले रहा है, उनके बारे में जान रहे हैं कंट्रीज, एंड उनकी जो नॉलेज है उन्हें जो है वो यहाँ पे ले रहे हैं। So Korea achieves the startling economic growth thanks to the combination of strong leaders. तो ये जो इकोनॉमिक ग्रोथ यहाँ पे काफ़ी अच्छी हुई थी, किस वजह से हुई थी? स्ट्रॉन्ग लीडर्स के एफर्ट्स की वजह से। जो ब्यूरोक्रेट्स थे यहाँ पे वो भी काफ़ी ज़्यादा वेल ट्रेंड थे एंड एग्रेसिव इंडस्ट्रियलिस्ट थे यहाँ पे, एंड जो लेबर फोर्स है वो भी काफ़ी कैपेबल थी, इनकी वजह से जो है इनकी इकोनॉमिक ग्रोथ यहाँ पे हुई थी। तो जो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं ना, उन्होंने भी गवर्नमेंट एक्टिविटीज़ को काफ़ी अच्छे से रिस्पॉन्ड किया था, उन चीज़ों को जो गवर्नमेंट की जितनी भी पॉलिसीज़ होती हैं उन्हें यहाँ पे अपनी इंडस्ट्री में इम्प्लीमेंट भी किया था, एंड जिसकी वजह से इनके जो एक्सपोर्ट्स होते हैं वो यहाँ पे एक, एक तरह से बढ़ गए थे, इंक्रीज हुए थे, एंड नई इंडस्ट्रीज जो है वो भी डेवलप हुई थी। सो, दूसरी तरफ यहाँ पे जब इकोनॉमिक ग्रोथ होती है तो जो एक तरह से एजुकेशन का लेवल होता है ना वो भी यहाँ पे बढ़ जाता है। तो जब लोग ज़्यादा पढ़ लिख जाते हैं तो उसकी वजह से भी जो है इकोनॉमिक ग्रोथ होती है ना किसी कंट्री की वो बढ़ जाती है। सेम चीज़ यहाँ पे Korea में भी होती है। And at the dawn of Korea's industrialisation, जब अभी Industrialisation हो रहा था उस समय में ऑलमोस्ट जितने भी कोरियन वर्कर्स थे वो लिटरेट थे एंड वो नई स्किल्स को ईजिली एक्वायर भी कर सकते थे। At the same time country ने जो है कुछ ओपन इकोनॉमिक पॉलिसी को अपनाया था। ओपन इकोनॉमिक पॉलिसी कि जो एक तरह से जो एडवांस इंस्टीट्यूशंस हैं यहाँ पे दूसरी कंट्रीज के या फिर दूसरी कंट्रीज की जो टेक्नोलॉजीज हैं उन्हें भी आप अपना सकते हो, इकोनॉमिक ग्रोथ बस यहाँ पे होनी चाहिए। तो ओपन इकोनॉमिक पॉलिसी इन्होंने अपनाई थी। एंड उसके अलावा फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी काफ़ी हुई थी यहाँ पे, उसकी तरफ ही फोकस किया था। And Korea's high domestic savings जो रेट था ना यहाँ पे, उसकी वजह से भी जो हैवी इंडस्ट्रियल सेक्टर है वो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा डेवलप हुआ था। सो इकोनॉमिक ग्रोथ जो है ना इसकी वजह से ही यहाँ पे जो पार्क का एडमिनिस्ट्रेशन है ना वो काफ़ी लंबे समय तक पावर में रह सका था, वो सक्सेसफुल रहा था। वही जो है इकोनॉमिक ग्रोथ जो है ना वही फाउंडेशन थी पार्क के एडमिनिस्ट्रेशन की लॉन्ग टर्म पावर की। ओके, इसी की वजह से जो है ना वो ज़्यादा देर तक यहाँ पे रूल कर पाए थे जो पार्क ही है। So Park revise the constitution, but इसके बाद में जो है ना इन्होंने गलती कर दी, कॉन्स्टिट्यूशन को रिवाइज किया था, जैसे कि हम अपने प्रीवियस वीडियो में भी देख चुके हैं, that, uh, so that he could run for third term. And जो है उन्होंने ये कोशिश की कि आप जो है ना वो उस वो पावर से नीचे ना उतरे, तो आगे इलेक्शन होने वाले थे तो उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन को ही चेंज कर दिया सो डैट कि वो थर्ड टर्म में भी यहाँ पे जो है ना रूल कर सके। एंड उसी की वजह से क्या होता है, सेम चीज़ 1971 में जो है वो दोबारा से री इलेक्ट हो जाते हैं तीसरी बार।
एंड फिर अब क्या था, अक्टूबर 1972 में पार्क जो है वो डिक्लेयर करते हैं एंड इम्प्लीमेंट करते हैं यूसिन कॉन्स्टिट्यूशन को, जिसकी वजह से जो है जो प्रेसिडेंसी होती है ना, पहले इलेक्शन के ऊपर बेस्ड थी, अब उसे परमानेंट कर दिया जाता है। तो आप जो है ना इस कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर प्रेसिडेंट को जो है ना हर एक चीज़ की जो है पूरी अथॉरिटी थी, कंप्लीट अथॉरिटी थी लेजिस्लेशन के ऊपर, जुरिस्डिक्शन के ऊपर, एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर, and also had a constitutional right to repeal any law as an emergency measures. जब कभी भी यहाँ पे इमरजेंसी पड़े तो प्रेसिडेंट के पास ये हक होगा कि किसी भी लॉ को वो रिपील कर सकते हैं। मीन सारी पावर अब जो है प्रेसिडेंट के पास आ गई थी, तो डेमोक्रेसी जो है वो तो गई यहाँ से, राइट। ये गलती कर दी थी यहाँ पे थर्ड टर्म में <clears throat> तीसरी बार भी यहाँ पे रूल करने के लिए। तो इस यही चीज़ जो है वो वहाँ के सिटीजन्स को पसंद नहीं आती है। So as the president was invested with the absolute authority, obviously अब प्रेसिडेंट के पास एब्सोल्यूट अथॉरिटी थी तो डेमोक्रेसी जो है वो टेम्पोरेली यहाँ पे सस्पेंड हो जाती है। However the second oil crisis फिर जहाँ पे देखने को मिलता है 1971 में acted as a hindrance to the economic policy. तो उसकी वजह से ना इस ऑयल क्राइसिस की वजह से जो इनकी इकोनॉमिक पॉलिसी जो इन्होंने अपनाई हुई थी ना उसमें थोड़ी सी रुकावट पड़ जाती है। And moreover student, scholars and जो ऑपोजिशन जो थे ना वो फिर यूसिन कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ यहाँ पे जो है कंटिन्यूसली डेमोन्स्ट्रेट कर रहे थे कि उन्हें ये चीज़ें पसंद नहीं आ रही थी। And even amidst the economic crisis, economic crisis था एक तरफ यहाँ पे, दूसरी तरफ पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी थी, इंस्टेबिलिटी भी यहाँ पे थी। तो इसकी वजह से जो पार्क एडमिनिस्ट्रेशन है ना वो अक्टूबर 1979 में ख़त्म हो जाता है एंड जो पार्क चुंग ही है ना उन्हें यहाँ पे असेसिनेट ही कर दिया जाता है, मार दिया जाता है, राइट। सो, अब जो है आगे जो है नेक्स्ट कौन पावर में आता है, इकोनॉमिक ग्रोथ जो है आगे भी फिर यहाँ पे कंटिन्यू रहती है एंड डेमोक्रेटाइजेशन के लिए जो कॉल्स होती हैं ना यहाँ पे वो कंटिन्यू रहती हैं। एंड uh, फिर desire of democratization grew upon the death of the Park Chung Hee, इनकी डेथ के बाद में जो डेमोक्रेटाइजेशन की डिजायर होती है वो बढ़ जाती है। बट इन दिसंबर 1979 ऑब्वियसली आपको पता था कि एक और मिलिट्री काउप जो है वो यहाँ पे आ जाते हैं and this time led by the Chun Doo Hwan. यहाँ पे जो है अब कौन इस काउप को, इस ग्रुप को कौन लीड कर रहे थे, चुन डू हवान जो है वो यहाँ पे लीड कर रहे थे। सो मई 1980 में various protest in key cities around the nation were held by the students. यहाँ पे प्रोटेस्ट कर रहे थे स्टूडेंट डेमोक्रेसी के लिए, सिटीजन्स भी डेमोक्रेसी मांग रहे थे। एंड द मिलिट्री फैक्शन, ये तो ये वाला जो मिलिट्री फैक्शन है ना वो इस डेमोक्रेसी को जो है और इन डेमोक्रेसी मूवमेंट को सप्रेस करता जाता है एंड वो क्या करता है, वो मार्शल लॉ जो होता है ना वो यहाँ पे पास कर देता है अक्रॉस दी कंट्री इन मूवमेंट्स को दबाने के लिए। सो, एक यहाँ पे सिटी है इनकी गोवांचकू, वहाँ पे in particular students and citizens जो हैं वो फिर भी बैठते नहीं हैं, चाहे मार्शल लॉ पास कर दिया गया था तो वो फिर जो है ये डिमांड करना स्टार्ट कर देते कि मार्शल लॉ को यहाँ पे एंड किया जाए। तो इस मूवमेंट को जो है ना गवांचकू डेमोक्रेटाइजेशन मूवमेंट के नाम से जो है जाना जाता है।
बट फिर भी ये जो चुन थे, चुन डू हवान जो थे ना, उन्होंने इस मूवमेंट को, इस प्रोटेस्ट को जो है सप्रेस कर दिया था। लेटर ईयर दैट ईयर फिर चुन जो है वो प्रेसिडेंट बन जाते हैं इनडायरेक्ट इलेक्शन के थ्रू ही, क्योंकि यहाँ पे यासिन कॉन्स्टिट्यूशन था तो इनडायरेक्ट इलेक्शन यहाँ पे होता है, तो वो प्रेसिडेंट बन जाते हैं। And the Chun administration strengthened the suppression of democratization influences in order to stabilize this regime. तो अपने रिजाइम को जो है स्टेबलाइज करने के लिए वो फिर जो है ना एडमिनिस्ट्रेशन को स्ट्रेंथन आउट करते हैं कि ये जो डेमोक्रेटाइजेशन के एक तरह से मूवमेंट्स यहाँ पे चल रही हैं ना, उन्हें सप्रेस किया जा सके। So, due in part to the international uh, economic boom, the Chun administration was able to raise the economic growth. However, उनके अंडर जो इकोनॉमिक ग्रोथ थी ना वो बढ़ जाती है, जो कि 1.7% थी 1980 में, 1983 में ये 13.2% बन, जो है बन जाती है। एंड इवन इन्फ्लेशन जो थी, महँगाई जो होती है वो भी यहाँ पे काफ़ी डाउन चली जाती है। तो Economic Development की वजह से अर्बनाइजेशन बढ़ता है एंड इवन एजुकेशन लेवल जो होता है ना वो भी इम्प्रूव होता है, मीडिया एडवांसमेंट यहाँ पे होती है, तो ऑब्वियसली लोग ज़्यादा पढ़ चुके हैं, मीडिया जो है काफ़ी ज़्यादा इन्वॉल्व है यहाँ पे। एज ए रिजल्ट जो सिटीजन्स की सेल्फ अवेयरनेस होती है ना वो भी बढ़ जाती है about the political rights. And फिर जो क्या होता है यहाँ पे जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के लिए यहाँ पे जो डिमांड्स होती हैं वो ज़्यादा बढ़ जाती हैं। एंड इवन यहाँ पे ये भी डिमांड की जाती है कि प्रेसिडेंट को डायरेक्टली इलेक्ट किया जाए, आम लोग जो है वो यहाँ पे इलेक्ट करे, इनडायरेक्ट इलेक्शन यहाँ पे ना हो। तो मई 1987 को Chun administration minimization of inquiries into the death by torture of university student was made known, making citizens begin participate in the large scale struggle. तो यहाँ पे जो है ना चुन एडमिनिस्ट्रेशन के अंडर ही एक स्टूडेंट था, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट था ना, जो यहाँ पे डेमोन्स्ट्रेशन कर रहा होगा, तो उसे जेल में डाल दिया जाता है, तो उसे जो है टॉर्चर किया जाता है, इतना टॉर्चर किया जाता है कि उसकी डेथ हो जाती है, जिसकी वजह से जो बाकी सिटीजन्स हैं ना फिर वो लार्ज स्केल स्ट्रगल जो होते हैं ना डेमोक्रेटाइजेशन के लिए वो करना स्टार्ट कर देते हैं, राइट। तो इवन फिर यहाँ पे मिडिल क्लास के लोग जो थे, राइट, वो भी आ जाते हैं, स्टूडेंट्स थे, मिडिल क्लास के लोग थे, बाकी सिटीजन्स भी यहाँ पे जो है इंक्लूड हो जाते हैं। तो इन्हीं एफर्ट्स की वजह से, लोगों के इन्हीं एफर्ट्स की वजह से जो चुन एडमिनिस्ट्रेशन है वो फिर उसे जो है ना कॉन्स्टिट्यूशन को रिवाइज करना पड़ता है एंड डायरेक्ट इलेक्शंस जो होते हैं वो यहाँ पे अलाउ किए जाते हैं। एंड इसके बाद में कोरियन डेमोक्रेसी का जो है एक नया चैप्टर स्टार्ट होता है, right. So will continue with the same chapter in our next video. एक दो टॉपिक्स यहाँ पे इस चैप्टर के रह गए हैं 11 चैप्टर के, उसके बाद में जो है ये चैप्टर टोटली हमारा कंप्लीट हो जाएगा एंड इवन क्लास 11 की जो NCERT है वो भी टोटली कंप्लीट हो जाएगी, राइट। सो फिर जो है ट्वेल्थ क्लास की NCERT को स्टार्ट करेंगे जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो, मिलते हैं फिर अपनी नेक्स्ट वीडियो में एंड अगर आपको मेरा कोर्स पसंद आया तो इसे शेयर करना ना भूलें। Thank.